नमस्कार दोस्तों, मैं ajay prakash और आप देख रहे हैं janjwar। दोस्तों, आज उत्तर प्रदेश की विधानसभा में उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गायिका Neha Singh Rathore के UP me ka ba को लेकर एक जवाब दिया है।
कहते हैं काबा उत्तर प्रदेश में, अरे बाबा बा ना।
एक खिलंदड़ी आवाज ने में बाबा ने कहा है कि हर आदमी पूछता है आजकल UP me ka ba तो यूपी में बाबा बा। ये जवाब है। ये जवाब इतना विस्तृत है कि इसको संक्षिप्त कोश के किसी संक्षिप्त हिस्से में भी सूक्ष्मदर्शी की तरह सेट किया जाएगा इतिहास में तो शायद कहीं दर्ज नहीं हो पाएगा। जरा इस खिलंदड़ी पने के उस वजह में हमें जाना चाहिए कि Neha Singh Rathore जो कि कल उत्तर प्रदेश के पुल, उत्तर प्रदेश पुलिस के अत्याचारों से आहत होकर अस्पताल तक में भर्ती हो गई हैं, कहा जा रहा है उनके पति की नौकरी छूट गई है। वैसे में एक गायिका के प्रति यह उपहास का बोध योगी आदित्यनाथ को भविष्य में इसका पता जरूर बताएगा, क्योंकि Neha Singh Rathore कोई उनकी पार्टी के चुने गए जो तीन सांसद हैं, निरहुआ, रवि किशन और मनोज तिवारी, उनकी तरह अश्लीलता भोजपुरी में नहीं परोसती हैं, बल्कि Neha Singh Rathore ने भोजपुरी की वह कोई वह इज्जत दिलाई है जिस परंपरा से भोजपुरी आती है और भोजपुरी समाज आता है। इसलिए यह बात जरूर होनी चाहिए कि योगी आदित्यनाथ के इस जवाब का मायने क्या है, क्या भविष्य में इसका असर पड़ेगा, इसको भी योगी आदित्यनाथ को समझ लेना चाहिए। योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा में बकायदा चुने हुए प्रतिनिधियों के सामने जिस तरह से खिलंदड़ी आवाज में बोला है, UP me ka ba तो यूपी में बाबा बा, अगर यूपी में बाबा बा तो भ्रष्टाचार भी बाबा के मत्थे पर बा, बलात्कार के तमाम वारदात भी बाबा की मत्थे पर बा, रोज दलितन के हत्या और औरतन के बेइज्जती भी उन्हीं के मत्थे पर बा, और इलाहाबाद में सरेआम गुंडे छुड़ा ले जाते हैं अपराधियों को और बम मार देते हैं पुलिस के सामने और पुलिसकर्मी घायल हो जाते हैं। यह भी यूपी में बाबा के बदौलत ही बा। इस बात को योगी आदित्यनाथ को समझ लेना चाहिए कि यह जो आत्मजीविता है जो प्रधानमंत्री मोदी से रिस कर योगी आदित्यनाथ तक पहुंचती है कि सर्व सब कुछ मैं, मैं और मैं हूं, तो इसका असर भविष्य के चुनाव में योगी आदित्यनाथ देखेंगे, क्योंकि Neha Singh Rathore ने जो गीत गाए हैं UP me ka ba के सवाल पर अलग-अलग वक्त में, चाहे वह प्रश्न कोरोना को लेकर हो, बेरोजगारी को लेकर हो, कोरोना में मरे और मारे गए लोगों को लेकर हो, कोरोना में बदहवासी फैली हुई थी उसको लेकर हो, या फिर युवाओं पर डंडा गोली चलाने वाले मसले पर हो, या फिर कानपुर में ब्राह्मण परिवार के साथ हुए अत्याचार को लेकर गाया गया गाना हो, यह सब वह सवाल हैं जो यूपी के जन जन का सवाल है। हर यूपी का व्यक्ति, हर उत्तर प्रदेश का नागरिक योगी आदित्यनाथ यानी बाबा बा से यह जानना चाहता है कि क्या हमने इसीलिए आपको चुना था। और इससे यह भी समझ में आता है, फ्रस्ट्रेशन दिखाई दे रही थी योगी आदित्यनाथ की। अगर इस वीडियो में आप उनका चेहरा देखें और चेहरे पर भाव देखें तो यह भाव एक संत का नहीं है, एक मुख्यमंत्री का नहीं है, एक हारे हुए और हताश व्यक्ति का चेहरा दिखाई दे रहा है इस सदन में, जिसके पास कोई सही और सटीक जवाब Neha Singh Rathore के प्रश्नों का नहीं है। यह उम्मीद एक मुख्यमंत्री से नहीं थी कि एक गायिका के को लेकर इस तरह का जवाब देंगे, यानी वह गायिका इस प्रदेश में और उत्तर प्रदेश की सरकार के लिए इतना बड़ा मसला बन चुकी है कि योगी आदित्यनाथ को बकायदा इस पर जवाब देना पड़ता है, भले वह खिलंदड़ पने से ही क्यों ना दिया जाए। कई बार आप अगर फिल्में देखते होंगे, तानाशाहों के रिएक्शन अगर देखते होंगे, अगर मनबढ़ लोगों के रिएक्शन देखते होंगे, ताकतवर जो लोग ताकत के गुरूर से भरे हुए हैं उनके जो रिएक्शन देखते होंगे, क्या उसी रिएक्शन से योगी आदित्यनाथ की यह प्रतिक्रिया कि यूपी में काबा बाबा बा नहीं लग रही है? ईमानदारी से बताइएगा दोस्तों, क्योंकि यह जो जवाब है, आप यकीन मानिए कि Neha Singh Rathore इस समय उत्तर प्रदेश के विपक्ष से ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही। वह अकेली लड़की जिसकी उम्र बमुश्किल 25 साल है, उसने उत्तर प्रदेश की सरकार को घुटने पर ला खड़ा किया है। उसने जवाब देने को मजबूर किया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जुबान में वह घुल गई है। उसके हर सवाल के साथ उत्तर प्रदेश का हर युवा खड़ा है जो पढ़ाई करके नौकरियों की तलाश में है। वह हर मां खड़ी है जो अपने बच्चे के लिए दूध नहीं खरीद पा रही है। हर वह पिता है जो बिजली के बिल भर के परेशान है। हर वह परिवार Neha Singh Rathore के साथ खड़ा है जो कि सुरक्षा के लिए अपनी गारंटी मांग रहा है उत्तर प्रदेश सरकार से। यानी Neha Singh Rathore की जो आवाज है, जो गायन है, जो गीत है, जो भोजपुरी की बुलंदी है, वह इस कदर उत्तर प्रदेश के जन-जन में छा गया है कि योगी आदित्यनाथ निराश होकर सदन में बाबा बा का अट्टहास कर रहे हैं। ऐसा अट्टहास के अगर फ्रेमवर्क को आप समझें और राजनीतिक विरासत को समझें भाजपा की, तो उससे बहुत साफ है कि वह सिर्फ औरत होने की वजह से वो खिलंदड़ापना नहीं है, बल्कि औरत उन पर भारी पड़ रही है। इतना बड़ा विपक्ष जो बार बार घेर लेते थे बाबा, पहली बार वह लड़की उनके उनको घुटने पर ला दी है और स्थिति ये हो गई है कि बाबा को खिलंदड़ी करना पड़ता है, उनके अधिकारियों को बेवजह नोटिस भेजनी पड़ती है, नोटिस दर नोटिस भेजनी पड़ती है। और इससे एक चीज और साफ है दोस्तों, वह यह कि योगी आदित्यनाथ के कहने पर ही दिल्ली पुलिस जो पहुंची थी कानपुर की, या कानपुर की पुलिस जो ससुराल पहुंची थी अंबेडकर नगर Neha Singh Rathore के घर, यह जाहिर तौर पर, सीधे तौर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इसमें हस्तक्षेप कर रहे हैं। और इससे बहुत साफ है कि भविष्य में ताकतवर तरीके से ऋणधारी पत्रकारों को, गायकों को, कवियों को, लेखकों को ये सरकारें और सत्ताएं और ज्यादा टॉर्चर करेंगी और ज्यादा अंकुश लगाएंगी और बंदूक के नोक पर रखेंगी। भविष्य इसी तरफ इशारा कर रहा है, लेकिन सत्ताएं और उसकी चूलें हमेशा से उन सांस्कृतिक कर्मियों के जरिए ही हिली हैं जिनके में दम है, जिनके में ऋण है। और जाहिर तौर पर Neha Singh Rathore भोजपुरी समाज में वह रास्ता दिखा रही हैं और पूरे देश भर के लिए एक नई आदर्श युवा गायिका के रूप में स्थापित हो रही है। जनज्वार जनता की मीडिया।